दोस्तों gtl infra की बात करें तो स्टॉक लगातार दौड़ते फोर रुपये तक पहुंच चुका है। अब आप ये देख सकते हो कि आज बहुत ही ज़बरदस्त वॉल्यूम में कामकाज हुआ है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर वन बना है। इसका मतलब यह है कि बहुत सारे बड़े फंड हाउस ने यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग अपनी की है, लेकिन जो खरीदार है वो भी पीछे नहीं है, उतने ही शेयर वो खरीदने को बिल्कुल तैयार है। तो कहाँ तक जा सकता है स्टॉक? क्या यहाँ पे अब लोअर सर्किट की संभावना बन रही है या यहाँ से और बड़ी तेजी अभी बाकी है? समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। क्वार्टर वन भी हमारे सामने आने वाला है, क्या संभावना हो सकती है क्वार्टर वन की? यहाँ पे एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है। बीएसएनएल जो सरकारी कंपनी है, उन्होंने यहाँ पे सरकार से एक बहुत बड़ी रिक्वेस्ट की है। जिस तरह से तीनों प्राइवेट प्लेयर ने मिलके जो टैरिफ हाइक किया, उसको लेकर उन्होंने अपनी तरफ से सरकार से कुछ बड़ी यहाँ पे बातें कही है। क्या है पूरा मामला, क्या अपील की गई है सरकार से, उसको समझने की कोशिश करेंगे। और आने वाले समय में क्या बीएसएनएल पूरी तेज़ी के साथ इन तीन प्लेयर के साथ आगे बढ़ने को बिल्कुल तैयार है या फिर धीरे धीरे इसका कारोबार पूरी तरह से ठप हो जाएगा, क्योंकि अभी तक फोर जी सर्विस भी पूरी तरह से वो शुरू नहीं कर पाए। ऐसे में आगे की क्या संभावना उसको जानेंगे। और अगर बीएसएनएल कोई बड़ी रणनीति बनाते हैं तो उसका फ़ायदा gtl को हो सकता है, क्योंकि अगर फोर जी सर्विस एग्रेसिव रूप से वो शुरू करते हैं तो इनके टावर को बेनिफिट हो सकता है। तो इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले gtl infra के कारोबार की बात कर ले तो शुरुआत तो हुई अपर सर्किट पर थ्री पॉइंट नाइन फोर पर, क्लोजिंग कल की थ्री पॉइंट सेवन सिक्स के आसपास थी, परंतु जो लो है वो थ्री पॉइंट एट जीरो का है, यानी स्टॉक निचले लेवल तक गया या यूँ कह सकते हैं कि लोअर सर्किट के आसपास तक गया। लेकिन जिस तरह से बड़े फंड हाउस की खरीदारी है यहाँ पे हुई, स्टॉक में फिर अपर सर्किट लगा, लेकिन बहुत ज़बरदस्त वॉल्यूम में काम है। दोनों तरफ का पलड़ा इस समय खींचतान चल रही है, जो ज़्यादा खींच लेगा उस तरफ चला जाएगा। अगर बायर ज़्यादा रहे तो स्टॉक में अपर सर्किट कंटिन्यू रहेंगे या फिर लोअर सर्किट लग सकता है अगर बहुत सारे सेलर आ गए तो। तो इस समय तो थ्री पॉइंट नाइन फोर पर है, जहाँ पे फाइव परसेंट का अपर सर्किट लगा है। अब ये स्टॉक देख सकते हो कि एक तरफा दौड़ा है, ये देख सकते हो क्लियरली आप छः जून को स्टॉक जो डेढ़ रुपये के आसपास था, यह स्टॉक दौड़ते हुए थ्री पॉइंट नाइन फोर तक पहुंचा है। बीच में सिर्फ एक दिन आपको यहाँ पे गिरावट देखने को मिलेगी और वो थी तेरह जून। तेरह जून को जरूर इसमें थोड़ी सी गिरावट हुई, लेकिन उसके बाद में कंटिन्यू यहाँ पे अपर सर्किट लग रहे और ये अपर सर्किट में ही देख सकते हो कि जो स्टॉक डेढ़ रुपये के आसपास था वो चार तक पहुँच चुका है। जो आपका निवेश है वो दुगना से कई ज़्यादा हो चुका है। तो एक तरफा बड़ी तेज़ी बनी और काफ़ी भारी मात्रा में लोगों ने शेयर खरीदे हुए, वो कभी भी अपनी बिकवाली कर सकते हैं क्योंकि उनको शॉर्ट टर्म में ही उनका इन्वेस्टमेंट डबल होता हुआ दिखाई दे रहा है। पूरे बाजार में आज वॉल्यूम के मामले में gtl infra नंबर वन पे है, वोडाफोन को पीछे पछाड़ा इसने आज।
आप देख सकते हो कि वॉल्यूम सुबह सुबह बहुत ज़बरदस्त हो चुका है। पिछले एक महीने पहले इसका 23 करोड़ का वॉल्यूम था, 13 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। वन वीक पहले 19 करोड़ का वॉल्यूम हुआ, 13 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। कल 18 करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, सामने 13 करोड़ की डिलीवरी उठाएगी। लेकिन आज सुबह सुबह ही देख सकते हो लगभग 11 बजे के आसपास ही 48 करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम हुआ है, यानी आज करोड़ों शेयर की यहाँ पे खरीदारी और बिकवाली हो रही है। अब जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, बीएसएनएल इस समय अगर आप देखें तो वो कंपटीशन फाइट में बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे देख सकते हो तीनों प्लेयर काफ़ी आगे निकल चुके हैं और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है फोर जी और फाइव जी सर्विस का नहीं होना। तो बीएसएनएल के पास फिलहाल four G five G service नहीं है और इसीलिए यहाँ पे टेलीकॉम कंपनियाँ इससे आगे निकल चुके हैं। इनके कस्टमर सब सारे के सारे वो शिफ्ट हो चुके हैं एयरटेल, वोडाफोन और जियो की तरफ। तो अभी यहाँ पे देख सकते हो कि बड़ा स्टेप उठाया गया है। बीएसएनएल एम्प्लॉय यूनियन की तरफ से जो सरकार से जो यहाँ पे एक तरह से रिक्वेस्ट की गई है कि जो टैरिफ हाइक की गई है प्राइवेट प्लेयर की तरफ से, वो ज़रूरत नहीं थी इस समय प्राइवेट, क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में कंपनी है, उसके बावजूद भी उन्होंने काफ़ी ज़्यादा टैरिफ हाइक की है और इसको रोक नहीं सकते क्योंकि तीनों ने मिलकर फैसला किया है। बीएसएनएल इस रेस में कहीं है नहीं और इसके पीछे वजह की four G five G service अभी तक शुरू नहीं कर पाए। तो यहाँ पे बीएसएनएल एम्प्लॉय यूनियन की तरफ से लेटर लिखा गया है हमारे टेलीकॉम मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया को। उनसे कहा गया है कि जो टैरिफ हाइक किया गया है तीनों प्राइवेट प्लेयर की तरफ से, जबकि कंपनियाँ काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट में है, बीएसएनएल इसमें कुछ कर नहीं सकता। इससे पहले देखिए जब तक थ्री जी सर्विस थी तो बीएसएनएल उनको रोक रहा था टैरिफ हाइक करने से, और आप समझ सकते हो कि तीनों प्लेयर मिलके भी प्राइस प्राइस जो है बढ़ा नहीं सकते थे क्योंकि बीएसएनएल कम प्राइस में लोगों को सेवाएं दे रहे थे। लेकिन अब जो सबसे बड़ी बात है कि फोर जी और फाइव जी सर्विस लॉन्च नहीं कर पा रहा है बीएसएनएल, सरकार की तरफ से इसके लिए कोई बड़े स्टेप नहीं उठाए जा रहे, जिसे जो प्राइवेट जो प्राइवेट प्लेयर है वो अपनी मनमानी कर रहे हैं, अपने हिसाब से टैरिफ हाइक कर रहे हैं। तो यहाँ पे लेटर में ये भी कहा गया कि कोई रीज़न नहीं है कि इस समय जो प्राइवेट प्लेयर इतना तेज़ी से टैरिफ हाइक करे, जबकि यहाँ पे रिलायंस जियो का जो प्रॉफिट है वो twenty thousand six hundred seven crore के आसपास फाइनेंशियल दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए रहा है और एयरटेल ने यहाँ पे इस दौरान seven thousand four hundred sixty seven crore का बड़ा प्रॉफिट कमाया। तो ऐसे में ये जो लोगों के ऊपर भार डाला गया, जो टैरिफ हाइक करने की जो इन्होंने घोषणा की है वो गलत है, लेकिन इसको अगर रोकना है तो उसके लिए बीएसएनएल को भी कमर कसनी होगी और जल्द से जल्द four G five G service उनको शुरू करनी होगी, तभी वो कस्टमर उनकी तरफ आएँगे। अगर कम प्राइस में बीएसएनएल उनको सेवाएं देंगे तो वो जो कस्टमर है वो बीएसएनएल की तरफ आ सकते हैं, जो अभी तक बीएसएनएल को छोड़ के चले गए। तो फिलहाल गवर्नमेंट की तरफ से जो डिसीजन लिया उसके हिसाब से बीएसएनएल को अलाउड नहीं किया गया कि वो थ्री जी सर्विस को फोर जी में तब्दील करे। अभी सॉफ्टवेयर अपग्रेड करने की भी ज़रूरत है। ऐसे में अगर आप सरकार की तरफ से स्टेप उठाया जाता है, सरकार हमें परमिशन देती है तो बहुत जल्द यहाँ पे फोर जी सर्विस शुरू की जा सकती है। फोर जी इक्विपमेंट लगा के जो बीएसएनएल भी अपनी सेवाएं फोर जी की तरफ पूरी तरह से शुरू कर सके। अभी फ़िलहाल B S N L four फोर जी की शुरुआत पूरी तरह से पूरे हिंदुस्तान में नहीं कर पाए। यहाँ पे जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि बीएसएनएल के ऊपर रोक लगाई गई है कि वो जो ग्लोबल इक्विपमेंट जो प्लेयर है मार्केट में, नोकिया, एरिक्सन, सैमसंग, उनसे वो इक्विपमेंट नहीं खरीद सकते, जबकि प्राइवेट प्लेयर खरीद के वो अपनी फोर जी सर्विस कभी से शुरू कर चुका है और फाइव जी सर्विस भी लगभग पूरी तरह से शुरू हो चुकी है जियो और एयरटेल की। तो ये सबसे बड़ा जो बंधन है कि सिर्फ इंडिया के मैन्युफैक्चरर से ही इक्विपमेंट खरीदे, जिसकी वजह से फोर जी सर्विस शुरू नहीं हो पा रही है। इससे पहले भी हमारी तरफ से काफ़ी लेटर सरकार को लिखा गया कि जल्द से जल्द हमें फोर जी सर्विस पूरी तरह से शुरू करनी है और फाइव जी की तरफ आगे बढ़ना है, लेकिन सरकार की तरफ से कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं मिलने की वजह से हम काफ़ी पीछे रह गए और इसीलिए जल्द से जल्द कोई स्टेप उठाना चाहिए सरकार को। अभी फ़िलहाल अगर आप देखें तो बी एस एन ने four G service roll out किया पंजाब में टी सी एस जो I T I company है उसके माध्यम से, और आने वाले समय अगर आप देखें तो ऐसे ही चाहते हैं कि जल्द से जल्द फोर जी सर्विस सभी जगह पे हो जाए और फिर फाइव जी हो, तो फिर ये जो टैरिफ हाई करने का इनका जो फैसला उसको पछाड़ा जा सकता है, उसको पीछे लाया जा सकता है, लोगों को राहत मिल सकती है। तो अगर फोर जी और फाइव जी सर्विस सरकार फैसला लेती है और जल्दी शुरू होती है तो इसका फ़ायदा gtl को भी हो सकता है। gtl इस सेक्टर की एक मजबूत कंपनी है। अब कुछ जो डील हुए उन डील की तरफ चलते हैं, वो क्या इशारा करते हैं, तो देखो कि सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर थ्री पॉइंट नाइन फोर की प्राइस से one crore sixty seven lakh ninety four thousand शुरू की एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई। किसी ने करोड़ों शेयर सुबह बेचे, लेकिन नौ बजकर छब्बीस मिनट पर थ्री पॉइंट नाइन सिक्स की प्राइस से यहाँ पे किसी ने टू करोड़ शेयर खरीद लिए, जिसे लोअर सर्किट लग नहीं पाया। उसके बाद देखें तो यहाँ पे नौ बजकर सत्ताईस मिनट पर थ्री पॉइंट नाइन फोर की प्राइस से करीब three crore eighty three lakh शेयरों की बम्पर खरीदारी हुई, यानी कि किसी ने लगभग चार करोड़ के आसपास शेयर खरीदे। लेकिन उसके बाद नौ बजकर सत्ताईस मिनट पर थ्री पॉइंट एट फाइव की प्राइस से यहाँ पे three crore seventy one lakh share फिर से यहाँ पे एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग की गई, यानी दोनों तरफ का माहौल बन रहा है। उसके बाद नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर थ्री पॉइंट नाइन सिक्स की प्राइस से यहाँ पे वन करोड़ फिफ्टी लाख शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। उसके बाद नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर थ्री पॉइंट नाइन फोर की प्राइस से वन करोड़ एटी नाइन लाख शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। तो उसी समय नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर थ्री पॉइंट नाइन फोर की प्राइस से टू करोड़ सिक्सटी एट लाख शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई, यानी किसी बड़े फंड हाउस ने लगभग चार करोड़ के आसपास शेयर खरीदे। लेकिन उसके बाद नौ बजकर उनतीस मिनट पर थ्री पॉइंट एट फाइव की प्राइस से वन करोड़ थर्टी सेवन लाख शेयरों की एक बिकवाली हुई। तो उसके बाद नौ बजकर तीस मिनट पर थ्री पॉइंट नाइन फोर की प्राइस से वन करोड़ फिफ्टी लाख शेयरों की फिर से खरीदारी हुई और उसके बाद नौ बजकर तीस मिनट पर उसी समय थ्री पॉइंट नाइन फोर की प्राइस से टू करोड़ फोर्टी एट लाख शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। यानी आप देख सकते हो क्लियरली कि बहुत ज़बरदस्त खरीदारी भी हो रही है, लेकिन सामने करोड़ों शेयर की बिकवाली भी हो रही है। और अभी भी जो पलड़ा भारी है वो खरीदारों का दिख रहा है, क्योंकि वो अभी भी इसमें लोअर सर्किट लगने नहीं देना चाहते और इसी वजह से स्टॉक दौड़ रहा है। लेकिन कभी भी इसमें लोअर सर्किट शुरू भी हो सकते हैं, ये क्लियरली दिख रहा है। तो ऐसे में शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर थोड़ा सा इसमें प्रॉफिट बुक के बारे में सोच सकते हैं। ठीक, तो कंपनी अभी फ़िलहाल बड़े लॉस में है, प्रमोटर यहाँ पे थ्री परसेंट के आसपास है। बहुत सारे बैंकों का कर्ज है जिन्होंने इक्विटी के रूप में शेयर लिए हुए हैं, तो रिस्क है बहुत ज़्यादा है और ऐसे में ज़्यादा भरोसा न करें। यह प्योरली ऑपरेटर गेम है और इसीलिए इसमें आपको संभल के ही निवेश के बारे में सोचना है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.